लास्ट वीडियो में ने देखा के लाइन कैसे ड्रो करते हैं आज हम देखने वाले कोडियर सिस्टम से लाइन कैसे ड्रो की जाती है Codent System की तीन मैथड है Absolute Codent System, Relative Rectangle Codent System एन थड़ है Relative Polar Codent System तो one by one हम सारी मैथड देखेंगे तो first लेते हैं Absolute Codent System X, Y X, Y क्या है कि X, Y X जो है वो horizontal distance आपको देना है और Y में vertical distance देना है यहाँ यहाँ पर मैंने एक object ड्रो किया हुआ है वो object हमको यहाँ पर ड्रो करना है तो इसकी जो lengd है वो है 10 आइट 4 यहाँ पर इसकी horizontal dimension है 3 vertical dimension 4 horizontal dimension 3 vertical dimension 4 यहाँ पर horizontal 4 यहाँ पर टोटल जो lengd है इसकी वो है 12 ओकل करना है तो line की shortcut की है and enter यहाँ आप line यहाँ से भी start कर सकते हो यहां पर click करके तो मैं घता हो L enter यहां पर लिखा specific first point तो आपको यहां पर first point कौन सा देना है 0,0 यहां पर लिखा है 0,0 तो आपको यहां पर लेना है 0,0 absolute coordinate system में याद रखना है कि जो भी आप coordinate देते हो वो 00 reference से ही लेना है तो 0,0 हमारा line start होगा यहां से enter जैसे मैंने 00,0 दिया तो यहां पर मेरी line draw होना start हो गया है next line कौन से चाहिए आपको मुझे next line चाहिए 10 यह 10 की length जो है वो मुझे चाहिए तो horizontal 10 की length चाहिए आपको 10,0 vertical dimension नहीं है तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा 0 देना पड़ेगा enter तो 10 की line बन चुकिए अभी vertical मुझे 4 की line रो करना है तो आपको जो मैं last dimension यह 10 वो तो add करते ही जाना है 10,0 और इसके बाद इसके बाद dimension है 4 vertical 4 enter तो next हो गया 10,4 तो 4 की length बन गई vertical इसके बाद next line है 7,4 enter next 7,8 enter next 4,8 enter next 4,12 enter इसके बाद 0,12 enter अब मुझे line close करना है तो 0,0 enter तो line close हो जाईगा तो यह से आप code system यूज़ करके पूरा object draw कर सकते हैं अभी मेरी line start है अभी खतम नहीं हुआ है इसके बाद आपको एक बाद enter देना पड़ेगा या escape देना पड़ेगा या आप right click करके enter कर सकते हो और enter तैसे coordinate system से आप absolute coordinate system से आप line draw कर सकते हो इस method का disagreement इस यह है कि जो भी आप coordinate लेते हो 00 reference से ले रहे हो ओके सबोश आपको यह vertical length draw करना है तो आप क्या करते हो 10,4 लिखते हो तो 10,4 लिखते हो 00 reference से count करता है तो यह बहुत long method हो जाती है और दूसरा कि जो भी आप draw कर रहे हो वो 00 reference से draw कर रहे हो तो इसमें ऐसा नहीं होगा कि कहीं पे भी आप point click करके draw कर सकते हो और दूसरा कि आप जो 00 reference भी आपको नहीं लेना पड़ेगा तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा आप x dimension positive side जा रहे हो x में right side जा रहे हो तो positive आएगा x में left side जा रहे हो तो negative आएगा value y में आप उपर जा रहे हो तो positive आएगा और y में आप नीचे आ रहे हो तो negative आएगा चलिए अब object डाउ करते है यह object मुझे draw करना है l enter first point मैंने click किया फार्स पर्ट मैंने क्लिक किया तो इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा एट दरेट करना पड़ेगा एट दरेट नहीं करऊगे तो वह कहां से काउंट करेगा 00 से ओके मुझे द्रो करना ही horizontal line मैंने लिए एक्स में 10 मुझे जाना है और य में मुझे 0 जाना है एंटर, तो 10 के ला एंटर हो गया, पहले क्या होता था, कि मुझे पहले का भी dimension count करना पड़ता था, मगर अभी मेरे पास है add the rate है, तो add the rate का meaning क्या होगा, कि 0-0, जब आप add the rate करते हो, तो जो last point है आपका, वो 0-0 हो जाएगा, अभी आप vertical आपको 4 देना है, तो X में 0 और Y में 4, एंटर, तो जो last dimension होगा है आपका 0-0 हो जाएगा, फीड से add the rate, अभी आपको क्या करना है, X में ही जाना है, मगर negative direction में जाना है आपको, तो X क्या आएगा, minus 3, 0, okay, add the rate, vertical जाना है, 0, 4, horizontal negative direction में जाना है आपको, तो minus 3, 0, vertical जाना है, X 0 हो जाएगा, और Y 4, okay, और add the rate, horizontal dimension देना है, negative direction, minus 4, 0, enter, अभी आपको, नीचे की side आना है, add the rate, तो X में 0 आ जाएगा, और Y में, आपको नीचे आ रहे हैं, negative side, Y 12, enter, command से बाहर निकल लिएगे, बापस एक बार enter देना पड़ेगा, यह आपका object draw हो चुका है, तो आपको यह चीज याद रखना है, इसमें, X में जाना है, positive side है, right side जा रहे हैं, तो positive आएगा, back आ रहे हो आप X में, तो minus आएगा, ओके, वैसे ही, आप Y में उपर जा रहे हो, तो plus, नीचे आ रहे हो, तो minus आएगा, तो यह होगा है, relative rectangular code rate system, format है, at the rate X, Y, third method है, relative polar code rate system, इसकी format at the rate तो है, at the rate का meaning क्या है, 00, distance आपको देना है, X दे सकते हो, या Y दे सकते हो, और listen का symbol देना है, और उसके बाद angle लिखना है, angle में 30 degree, 60 degree, 90 degree, 180, 270, any angle आप दे सकते हो, ओके, तो यह ही object, same object हम दो कर रहे है, L enter, कहीं पर भी point click कर दीजिए, आप 00, भी दे सकते हो, मुझे यहां से start करना है, मैंने यहां पर click कर दिया, और add the rate मैंने कर दिया, तो यह point हमारा 00 हो गया, अब इसके बाद, suppose मुझे 10 के length draw करना है, 10 less than 0, okay, enter, अब मुझे वर्टिकल जाना है, तो वर्टिकल के लिए, add the rate for less than 90, enter, okay, add the rate, horizontal के लिए dimension 3 मेंने डाल दिया, less than, बेक आना है, 180 degree, enter, add the rate for less than 90, okay, enter, add the rate 3 less than 180, enter, add the rate, vertical जाना है, for उसका distance है, less than 90, add the rate for horizontal जाना है, for उसका distance है, less than 180, okay, add the rate 12 less than 270, okay, आप नीचे आ रहे हो, enter, अब दूसरी बार enter करोगे, कमांड से बाहर निकल जाओगे, ओके, तो third method में क्या है, polar code system में, आपको angle देना है, तो angle आप कैसे दोगे, मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कहाँ से आएगे, ऐसे आप angle दे सकते हो, सबोज आपको 60 degree पर line ड्रो करना है, एल एंटर, first method में यहाँ पर क्लिक किया, और add the rate, length कितनी चाहिए, आपको 10 की चाहिए, less than, angle कितना चाहिए, सबोज मुझे 45 angle का चाहिए, एंटर, ओके, तैसे आप angle पर line ड्रो कर सकते हो, और अभी आपको क्या, 90 degree पर line ड्रो करना है, add the rate, 10 की लेंट चाहिए, less than 90 degree, enter, ओके, add the rate, 10 less than 135, enter, जैसे आप line ड्रो कर सकते हो, आज हमने देखा, coordinate system से line कैसे ड्रो करते है, next video में हम देखेंगे, rectangle कैसे ड्रो करते है,